Hi friends, how are you? Very good morning. So today is 10th May. चलिए आप देखते हैं क्या था, क्वेरीज बाद में लेंगे। आपने पेज फोर पे देखा होगा कि थोड़ा सा उड़ीसा का आया हुआ था आयरन ओर को लेके कि वो उन्होंने लॉकडाउन में भी काफ़ी कमाया आयरन ओर माइनिंग से। तो थोड़ा सा हमें ये देखने के बाद ना आयरन ओर माइनिंग को देखना पड़ता है कि क्या है क्या नहीं। तो आयरन ओर माइनिंग देखिए, लेटेस्ट डेटा तो आएगा जो इकोनॉमिक सर्वे आएगा नेक्स्ट ईयर का या इस साल का जो आया होगा उसमें देखिएगा आप, या इंडिया मिनरल्स ईयर बुक आती है एक। देखिए आप अगर साइट्स खोलेंगे ना तो हर एक जो डिफरेंट डिफरेंट आई की साइट्स हैं उस पर डिफरेंट डिफरेंट डेटा होगा। किसी में कहीं का ज़्यादा बता रहा होगा, कहीं का कम। उन पर आप रिलाई मत करिएगा, वो सब के सब थोड़ी बहुत उनमें मिस्टेक्स होती हैं। इंडिया मिनरल्स ईयर बुक आती है हर साल, जब हम पढ़ेंगे उसको तब हम देखेंगे इसका एग्जैक्ट डेटा क्या है। जो लेटेस्ट आया था तो मैंने वो लेटेस्ट वाला डाला है इसमें, जो लेटेस्ट डेटा था इंडिया मिनरल्स ईयर बुक का वो मैंने डाल दिया है इसमें। नेक्स्ट ईयर अगर कुछ चेंज होगा तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। जो इसके बेसिक्स होंगे वो हम ज्योग्राफी की बेसिक्स बुक जो हम जनरल स्टडीज़ का कोर्स शुरू करेंगे उसमें देखेंगे। It is important for prelims. देखिए आयरन ओर ना चार तरीके के होते हैं, मैग्नेटाइट, और ये डिपेंड करता है आयरन ओर की क्वालिटी डिपेंड करती है उसमें आयरन का प्रोपोर्शन कितना है। जितना आयरन का प्रोपोर्शन ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का आयरन ओर माना जाएगा। आयरन ओर में चार क्वालिटीज़ होती है। मैग्नेटाइट सबसे अच्छी क्वालिटी, उसमें 72% के करीब आयरन होता है। फिर हेमेटाइट, हेमेटाइट में क्या होता है, 60 टू 70% आयरन होता है। इट इज़ नॉट एग्जैक्ट कि 69.9 हो, ये दे रखा था इंडिया मिनरल्स ईयर बुक में, बट इट डिपेंड्स, कई बार ये वेरी करता है, 60 टू 70% को भी हेमेटाइट माना जाता है। फिर आता है लिमोनाइट, 55% होता है, और सिडरलाइट वो होता है 48%। ठीक है, तो हाईएस्ट कंटेंट जो होता है वो मैग्नेटाइट टाइप में होता है। इंडिया में ज़्यादातर जो मिलता है वो मैग्नेटाइट और हेमेटाइट होता है अंडरग्राउंड रिजर्व्स में, याद रखिएगा अंडरग्राउंड रिजर्व्स में होता है। और मैग्नेटाइट की प्रोपोर्शन जो है वो 32.4% है और जो हेमेटाइट की प्रोपोर्शन है वो 67 है। तो ये याद रखिएगा हेमेटाइट के रिजर्व्स हमारे पास ज़्यादा हैं और उसके बाद मैग्नेटाइट के रिजर्व्स हैं। ऐसा नहीं है कि हमारे पास लेमोनाइट और सिडराइट के नहीं है, बहुत हैं, बहुत कम है, इनका प्रोपोर्शन बहुत कम है, पॉइंट्स परसेंटेज में है या वन टू परसेंट में है। सिडराइट की क्या होता है कि इकोनॉमिकली वायबल नहीं रहता है इसको एक्सप्लोर करना। तो याद रखिएगा, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट आयरन ओर्स जो मिलते हैं इंडिया में जब भी बात होती है वो किसकी होती है, हेमेटाइट की और मैग्नेटाइट की। और ज़्यादा कौन सा मिलता है, हेमेटाइट मिलता है, फिर उसके बाद 32% के करीब मिलता है मैग्नेटाइट। और 59% के जो हेमेटाइट के डिपॉजिट्स है वो ज़्यादातर मिलते हैं ईस्टर्न सेक्टर में, और 92% मैग्नेटाइट जो आयरन ओर जो ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का है जिसको मैग्नेटाइट बोलते हैं, 92% उसके डिपॉजिट हैं सदर्न सेक्टर में। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है प्रीलिम्स के लिए। अब हेमेटाइट के जो रिसोर्सेज हैं वो ज़्यादातर कहाँ हैं, देखिए हेमेटाइट जो है 35% ओडिशा में मिलेगा आपको। कहीं कहीं आपको साइट्स पे दिखेगा क्लेम करते हैं 50%, दैट इज़ टोटली रॉन्ग।
जो हेमेटाइट की रिसोर्स हैं, जो ये दिया है, ये इंडिया मिनरल्स ईयर बुक का है, तो गवर्नमेंट का डेटा है, इसी पे रिलाई करिएगा और किसी साइट पे मत जाइएगा। तो 35% ओडिशा के हैं, झारखंड में 25% है, छत्तीसगढ़ में 20% है। तो कई कई जगह आपको ये भी देखने को मिलेगा कि हेमेटाइट के जो डिपॉजिट्स हैं वो झारखंड में ज़्यादा बताए होंगे, वो भी गलत है। गवर्नमेंट डेटा को ही बिलीव करिएगा। उस वक्त गोवा में 5% है। देखिए डिपॉजिट्स की बात अलग होती है और प्रोडक्शन की बात अलग होती है। आप लोगों ने अगर पिछले पहले के पेपर्स देखे होंगे तो याद होगा आपको कि गोवा में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होती थी, मतलब 10 साल तक राज रहा है गोवा का इन आयरन और प्रोडक्शन, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्सप्लोज मतलब बहुत ज़्यादा वो कर रहे थे एक्सप्लोरेशन। बट अब क्या है कि गोवा को ओवरटेक कर लिया है दूसरे स्टेट्स ने। तो इस टाइम जो अगर प्रोडक्शन की बात करें हेमेटाइट की तो ओडिशा में ज़्यादा है, फिर झारखंड है, फिर छत्तीसगढ़, फिर कर्नाटका, फिर गोवा। बैलेंस भी मिलता है वो आंध्र प्रदेश, असम, बिहार, मध्य प्रदेश, इसके भी नोट्स बनाइएगा कि ये कहाँ कहाँ मिलता है, क्योंकि पूछ सकते हैं कि iron ore deposits can be found in Rajasthan, तो हाँ राजस्थान में मिलता है। तो ये नहीं कि आप टॉप फाइव की स्टेट्स याद करें, नीचे की छोड़ दें, तो नीचे का भी आपको ये डेटा बनाना होगा। और <clears throat> इंडिया के जो आप ये देखिए मैग्नेटाइट की बात करें तो एक बार प्रीलिम्स में क्वेश्चन आया था कि more than fifty percent of magnetite resources are found in Karnataka, तो ये आप बिल्कुल ठीक है ये, क्योंकि आयरन और में कंफ्यूज हो रहा था आदमी कि हेमेटाइट की बात कर रहे हैं या मैग्नेटाइट की बात कर रहे हैं, तो उसमें पर्टिकुलरली मैग्नेटाइट का पूछा गया था। तो याद रखिएगा मैग्नेटाइट के जो रिसोर्सेज हैं उसमें 72% हिस्सा कर्नाटका का है। तो ये थोड़ी सा जो मेजर चीज़ें होती हैं वो याद रखा करिए। 72% जो है वो मैग्नेटाइट कर्नाटका में है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अच्छा ऐसा है कि ओडिशा वगैरह में नहीं है, ओडिशा वगैरह में भी है मैग्नेटाइट, बट आप ये देखिए कि असम, बिहार, झारखंड, केरला, महाराष्ट्र, मेघालय, नागालैंड, ओडिशा, तेलंगाना सबको मिला के सिर्फ 2% ये, बाकी 98% कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु और गोवा के पास है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि गोवा के पास दोनों हैं, ऐसा नहीं है कि ओडिशा वगैरह के पास भी दोनों हैं, बट मेजर प्रोपोर्शन किसके पास है, कर्नाटका के पास है 72%। ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि more than fifty percent of question आया भी हुआ है कि more than fifty percent of magnetite ore deposit are found in Karnataka, ये स्टेटमेंट्स में क्वेश्चन आता है, तो ये याद रखिएगा। उसके बाद आपको सेकंड स्टेटमेंट ये हो सकता है कि more than fifty percent of hematite production और resources are found in Odisha, नहीं गलत है, वो 35% ही है। एक मैग्नेटाइट को छोड़ के 50% ज़्यादा किसी के पास कुछ नहीं है। और ये जो सोर्स है वो इंडिया मिनरल बुक है, there are many answers of different sites, but सिर्फ गवर्नमेंट वेबसाइट को आपको वो करना है। अच्छा दूसरा क्या है कि सबसे ज़्यादा अगर प्रोडक्शन देखी जाए, मेजर प्रोड्यूसर देखा जाए आयरन ओर का कौन है, सबसे ज़्यादा है चाइना, फिर ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, फिर इंडिया। आपको हो सकता है कि लोग कहें कि कई साइट्स पे आपको दिखेगा कि ऑस्ट्रेलिया है रिजर्व्स के मामले में कि सबसे ज़्यादा रिजर्व्स ऑस्ट्रेलिया के पास हैं, नो डाउट, इसमें इंडिया की सेवन्थ रैंक आती है और चाइना की फोर्थ रैंक आती है और ब्राज़ील की भी आती है सेकेंड रैंक। बट अगर प्रोडक्शन की बात करी जाए, देखिए आपके पास कुछ चीज़ें हैं आपके घर में रखी हुई हैं, उससे कोई मतलब नहीं है, आप उसको कितना यूज़ कर रहे हैं उसकी बात होती है।
तो ज़मीन के नीचे रिजर्व्स से नहीं बात बनती, वो रिजर्व्स वाली कैटेगरी में आता है। अगर आपसे क्वेश्चन में रिजर्व्स पूछे जाएंगे तो ऑस्ट्रेलिया है, और अगर आपसे प्रोडक्शन पूछी जाएगी तो वो चाइना है। Largest importer of iron ore जो पूरे वर्ल्ड में है वो कौन है? चाइना। दबादब खरीदता है, कितना मर्जी बेच दो आप। और लार्जेस्ट एक्सपोर्टर कौन है? ऑस्ट्रेलिया। उसके बाद एक एडिटोरियल पता supreme court ने जो हमने लेक्चर हमने अच्छी बात है, देखिए हमने कल ही आ, ये मेड फॉर्डर बनाया था, सॉरी टेंथ में लिख दिया, it was on ninth May. हमने नाइन्थ मे के लेक्चर में ये डिस्कस किया था कि इसको एज अ फॉर्डर लिखिए, और आज ही इस पर एडिटोरियल आया, उस एडिटोरियल को पढ़ने की जरूरत नहीं है, बट जैसे कल हमने डिस्कस किया था कि इसको एक फॉर्डर बना लीजिएगा ज़रूर, ठीक है। उसके बाद एक एडिटोरियल पे ट्रिप्स waiver का था, यूएस सपोर्टिंग। देखिए अभी यूएस सपोर्ट कर रहा है, फाइनल डिसीजन जो हमने किया था, सब कुछ हमने बात भी की जिसके बारे में जून में होने वाली है, तो उसके लिए अभी अभी तक जो भी ट्रिप्स के बारे में हमने डिटेल पढ़ना है वो आप सिर्फ ट्वेंटी अप्रैल का लेक्चर सुनिए, जो उसमें दोहा डिक्लेरेशन, डब्ल्यू टी ओ क्या है, ट्रिप्स क्या है, कंपल्सरी लाइसेंसिंग क्या है, उसमें सब डिस्कस हुआ हुआ है, वो आप अच्छी तरह पढ़िए। क्या इंडिया और साउथ अफ्रीका की डिमांड है फॉर ट्रिप्स, और क्या यूरोपियन नेशंस के रिजर्वेशन हैं, वो क्यों नहीं करना चाहते इस चीज़ को। और यहाँ पे नाइन्थ मे का लेक्चर है, क्योंकि ऑलरेडी मेड फॉर्डर टेंथ में नहीं नाइन्थ में है, तो इसका ध्यान रखिएगा। अच्छा, उसके बाद एक एडिटोरियल पे ना थोड़ा सा ये अच्छा था, ये आप आपके ना इंटरव्यू के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कई बार ये, या मेंस की राइटिंग में भी अच्छा रहेगा। आपने देखा होगा कि कैसे हॉस्पिटल बेड्स, ड्रग्स, वेंटिलेटर्स, हर चीज़ की शॉर्टेज पड़ रही है, ऑक्सीजन की, कॉन्सेंट्रेटर्स की बहुत शॉर्टेज पड़ रही है, और वर्ल्ड हमें हेल्प करने आ रहा है, they are coming forward. US आ रहा है, यूके आ रहा है, यूरोपियन यूनियन आ रहा है, चाइना भी आ रहा है। हम नहीं ले रहे चाइना से, बात अलग है, बट चाइना भी आ रहा है। एज अ ग्रांट कह रहा हूँ, एज अ कॉमर्शियल कॉन्ट्रैक्ट हम ले रहे हैं, बट एज अ ग्रांट नहीं ले रहे। तो कहते हैं कि इसको एक ना बड़ा अच्छा कंपैरिजन करा है उसने कि कैसे मिड 1960s में से भी जब दो साल लगातार ड्रॉट पड़ा था, सूखा पड़ गया था, उस टाइम हमें बहुत ज़्यादा शॉर्टेज आई थी फूड की, तब हमें इंडिया को जाना पड़ रहा था यूएस के पास फॉर असिस्टेंस। तो यूएस ने बड़ी खरी खोटी भी सुनाई थी, don't go in detail for that, but ये था कि उस टाइम भी हमें ये बड़ी हालात को जूझना पड़ा था, जब हमें दुनिया के पास अपना हाथ फैलाना पड़ा था कि भैया हमें हेल्प करिए। तो आज भी कुछ ऐसी ही सिचुएशन है, आप इसको अपने मेंस के किसी भी जगह यूज़ कर सकते हैं एज अ फॉर्डर, बहुत अच्छी चीज़ दी हुई है इसमें। तो कहेंगे कि हमें हिस्ट्री की वो मोमेंट हैप्पी नहीं थी, देखिए हाथ फैलाना किसी को अच्छा नहीं लगता किसी और के आगे, बट हम कहेंगे कि उस टाइम की हमारी कंट्री की लीडरशिप जो थी बड़ी इंस्पायरिंग काम किया था उन्होंने। Leaders of our country then, देखिए वहाँ पे इस आर्टिकल में कांग्रेस के चीफ प्राइम मिनिस्टर्स का नाम दिया गया था, वो मैं नहीं समझता ठीक रहेगा आपको देने के लिए, क्योंकि जो भी दो तीन साल में ट्रेंड दे रहे होंगे इस टाइम बीजेपी की गवर्नमेंट है, नो डाउट क्या होता है कि कुछ फ़र्क पड़ता है, इन चीज़ों का इम्पैक्ट पड़ता है, आप ये मत सोचिएगा कि नहीं पड़ता है। तो थोड़ा सा आप कोशिश करिएगा लीडर्स आप लिखे खाली, डोंट मेंशन एनी नेम, कि हमारे उस टाइम के लीडर्स ने साइंटिफिक और ब्यूरोक्रेटिक कम्युनिटीज़ के साथ बैठ के एक बहुत बड़ा चेंज ले आए थे, क्वांटम लीप लेके आए थे फूड प्रोडक्शन में, और बहुत जल्दी हमने कुछ ही सालों में एक ग्रीन रेवोल्यूशन लेके आए थे जो एक अलग से स्टैंड आउट होता है इंडियन हिस्ट्री में आज भी। और हमने वो शो करता है कि extraordinary accountability by the political leadership, resolve combined और ह्यूमिलिटी और इंटेलिजेंस के साथ कैसे हमने उस चीज़ का सामना किया और ग्रीन रेवोल्यूशन लेके आए। उसके बाद आपको पता है कि हिंदुस्तान को कभी भी किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो हम कहेंगे कि जो लेसन हमने ग्रीन रेवोल्यूशन से सीखा है कि जब ऐसे कुछ एक्सट्रीम क्राइसिस आ जाते हैं और ऐसे एडवर्स सर्कमस्टांसेस आ जाते हैं, वो आ सकते हैं, बट हमें उस टाइम क्या होगा कि जैसे उस टाइम हमने पॉसिबल बनाया था with political leadership and with our bureaucratic and scientific communities coming together, उसी तरह हमें आज भी करना होगा with sincere and competent leadership. ज़्यादा मत लिखिएगा कि बहुत ज़्यादा बुराई नहीं करनी होगी इसमें, क्योंकि उस टाइम सिचुएशन अलग थी, आज के टाइम में सिचुएशन अलग है। बट अगर आप अपने मेंस के उस पॉइंट में ये थोड़ा सा कंपेयर कर देंगे ना तो अच्छा लगेगा। बट उसके अंदर जिस हिसाब से उस आर्टिकल में लिखा गया है, सोनीपत के प्रोफेसर ने लिखा है, वो मैं I know कि वो थोड़ा सा कांग्रेस इंक्लाइंड है। देखिए मुझे किसी पार्टी से प्रॉब्लम नहीं है, बट क्या होता है जब आप अटेम्प्ट देते हुए कर देते हैं तो ही ये क्वेश्चन अगर आप किसी पार्टी टूवर्ड्स कर देते हैं तो आपको आंसर में दिक्कत आ जाती है, ठीक है, वो आपका लगता है कि बायस्ड व्यू है। तो थोड़ा सा हमें ये देखना होगा कि उस टाइम की, हमें बस ये लिखना होगा कि उस टाइम की लीडरशिप ने जैसे उस सर्कमस्टांसेस को ओवरकम किया था, आज भी हमें वैसे ही सिंसियर और कॉम्पिटेंट लीडरशिप के साथ करना होगा। नो डाउट आज हम हेल्प लेने, हो सकता है हम भी pharmacy capital of the world हैं, बट हमें थोड़ा सा अपनी सबको इकट्ठा लेके चल के इन चीज़ों को ओवरकम करना होगा, इतना ही लिखेगा। उसके बाद एक पेज एट पे था कि जिसमें आपको पता है fcra का सारा दिया हुआ है, हमने ऑलरेडी कल भी डिस्कस किया था इसको। तो थर्टीएथ जनवरी का लेक्चर अटेंड करिए, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा वो। हिंदू एनालिसिस फॉर जनवरी की प्लेलिस्ट के अंदर जब जाएंगे तो आप थर्टीएथ जनवरी को ढूंढ सकते हैं, नहीं तो आप खाली गूगल मतलब यूट्यूब के बॉक्स पे भी लिखेंगे think different Hindu analysis thirtieth January, I think आ जाएगा उससे भी। और आपको पता होगा कैश डोनेशंस अगर आपको लेनी है फ्रॉम fcra तो आपको अप्रूवल चाहिए होता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, हम ये कल भी प्रॉपरली डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद एक पेज नाइन पे था galathea bay के बारे में। तो एक तो याद रखिएगा कि एक जाइंट लेदर बैक वहाँ मिलते हैं, जाइंट leather back turtle, ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट मरीन टर्टल है। उसके बाद आप थोड़ा सा देखिए, खाली आपको great nicobar पढ़ने से कुछ नहीं होगा, क्या उसको क्लियरेंस मिले क्या नहीं, थोड़ी सी हमें चीज़ें देखनी होंगी। एक तो ऐसा ही केस चल रहा है लिटिल अंडमान का, उसके लिए आप फर्स्ट फरवरी का लेक्चर अटेंड करिए, बहुत अच्छी तरह विद मैप दिया हुआ है, सब विद मैप सारा समझाया हुआ है। फिर एक great nicobar पे जो आया था, क्या galathea bay क्या क्या सब कुछ है, वो ट्वेंटी फर्स्ट मार्च का लेक्चर आप अटेंड करिए।
Eco sensitive zones क्या होते हैं, उनका सारा क्या सिस्टम है, क्या एक्टिविटीज़ वहाँ पे अलाउड है क्या नहीं, it is very important for prelims, please इसको ध्यान से सुनिएगा। नाइन्थ फरवरी का लेक्चर है, इंपॉर्टेंट है, मेंस के लिए भी नोट्स बना लीजिएगा। उसके बाद एक environmental appraisal committee का आया हुआ था, इसको बेसिकली एक्सपर्ट अप्रेजल कमेटी कहते हैं, यूनियन में भी होती है, स्टेट लेवल्स पे भी है, और इसको अपॉइंट कौन करता है, एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री करती है, ये एडवाइस करती है गवर्नमेंट को ऑन एनवायरमेंटल क्लियरेंसेस। किसी भी जो प्रोजेक्ट, अगर आप सपोज कोई प्रोजेक्ट लेके जा रहे हैं तो उसकी एनवायरमेंटल क्लियरेंस चाहिए तो वो वाली कमेटी देती है, तो वो गवर्नमेंट को गाइड करती है कि हाँ इसको अप्रूवल दे दो, इसको अप्रूवल दे दो, ठीक है। उस पर एक पेज थर्टीन पे था, तो तीन चार चीज़ें आपको नोट करनी है प्रीलिम्स के लिए कि एक तो Long March five B Y two rocket किसका है, चाइना का है, वो tianhe लेके जा रहा था। tianhe क्या है? tianhe बेसिकली, अ, तीन कंपोनेंट्स जाने हैं ऊपर चा-, चाइना के, जो स्पेस स्टेशन बनना है, जैसे I S S international space station है जो यूएस ये सब कंट्रीज का मिला के, रशिया सारा को मिला के, तो पाँच छः कंट्रीज़ का, वैसे ही चाइना अपना खुद का स्पेस स्टेशन भेज रहा है। तो वहाँ पे तीन कंपोनेंट्स बनने हैं और उनमें से एक कंपोनेंट है tianhe, और tianhe का क्या होगा क्या नहीं वो छोड़िए, स्पेस स्टेशन का क्या नाम होगा, tiangong होगा, और ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए। tiangong अगर आपसे पूछते हैं क्या होगा तो स्पेस स्टेशन है चाइना का। और बेसिकली क्या न्यूज़ है, न्यूज़ ये है कि उसका डेब्रिस जो ये tianhe को लेके गया था वो गिरा है, अ, मालदीव्स के वेस्ट में। तो एक तो नासा ने उसको क्रिटिसाइज़ किया है कि आप रिस्पॉन्सिबल स्टैंडर्ड्स को मीट नहीं कर रहे हैं। चाइना ने रिजेक्ट किया वो कंसर्न्स, उन्होंने कहा था कि ज़्यादातर डेब्रिस जो है वो री एंट्री के टाइम पे बर्न हो गया था और उसका थोड़ा बहुत जो गिरा है वो इंटरनेशनल वाटर्स में ही गिरना था, हमें पता है। और चाइना ने कहा है अगर हमें ज़्यादा मत समझाइए, आपका जो स्पेस एक्स फैल्कन नाइन रॉकेट था वो भी वॉशिंगटन स्टेट में गिरा था, बट आपने उसको क्रिटिसाइज़ नहीं किया था, ना किसी और ने किया था। थोड़ा सा इंटरव्यू में अगर आपसे पूछते हैं तो आपके पास इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होने चाहिए। देखिए iss जो है वो आपको पता है रशिया उसको छोड़ने वाला है, वो अपना स्पेस स्टेशन लेके आ रहा है। इसके लिए हमने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में कौन-कौन सी, अ, अ, डिफरेंट स्पेस एजेंसीज़ का हाथ है, कब ये गया था, कैसे गया था, कब इसका फर्स्ट लॉन्च हुआ था, कब तक ये चलेगा, बहुत डिटेल में है ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल के लेक्चर में, प्लीज़ सुनिएगा, it is very important for prelims. उसके बाद एक <clears throat> पेज थर्टीन पे sudan का इशू था, though it is not important for current perspective, but थोड़ा सा south sudan का आया हुआ था तो मैंने सोचा आपको थोड़ा सा इसकी हिस्ट्री और ब्रीफ में दे देता हूँ विद मैप, थोड़ा सा आप लोगों को समझ आ जाएगा क्या चक्कर चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। आपको इसके नोट्स बनाने हैं तो बनाइए, नहीं बनाने तो सब सुन लीजिए अच्छी तरह। क्या था कि 1956 में इनको ब्रिटिश से और इजिप्शियन कॉलोनियल रूल से आज़ादी मिली थी sudan को। उसके बाद भी sudan ने बहुत सारे फेमाइंस, वायलेंस, पॉलिटिकल क्राइसिस देखे हैं सिंस द बिगनिंग, ठीक है। जब से वो आज़ाद हुआ है sudan को रूल कर रहे थे खार्तूम। खार्तूम के अरब एलीट्स, मतलब लगा के चलिए जो अरब के स्टेट्स के करीबी थे और वहाँ के शेख के करीबी थे, तो अरब एलीट्स के जो ग्रुप था जिनको खार्तूम बोलते हैं वो रूल कर रहे थे उनको। 1989 में आपको पता है उमर अल बशीर बहुत फेमस नाम था क्योंकि आईसीसी ने भी इसको सज़ा दी थी, अ, फॉर जेनोसाइड। तो थोड़ा सा ये देखना है कि उमर अल बशीर जो था इसने डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट को हटा दिया था और ख़ुद इस पर बन गया था, बैठ गया था बॉस बन के इनका। और इसको बशीर को उस टाइम बैक किया था नेशनल इस्लामिक फ्रंट ने। ये मुस्लिम ब्रदरहुड के एफिलिएट थे और नेशनल इस्लामिक फ्रंट का बेसिकली मतलब मन क्या था कि उनको ऑर्थोडॉक्स इस्लाम लेके आना था sudan में। उससे पहले चला करता था सूफीज़म। सूफीज़म हर चीज़, सूफीज़म इस्लाम में हर आदमी पसंद करता है, बट ये एक ऑर्थोडॉक्स इस्लाम लेके आना चाहते थे sudan में। मगर जब कैप बशीर ने जब कैप्चर कर ली थी पावर, तो sudan जो है जिहादियों के लिए एक बहुत अच्छी जगह बन गया था कि वहाँ पे उनको एक सेफ प्लेस मिल गई थी कि कहीं भी जाके रहना है तो sudan में रह लो। इवन ओसामा बिन लादेन ने भी वहाँ पे ही रेफ्यूज ली थी नाइनटीन नाइन्टीज़ में, ठीक है। अब क्या था कि वहाँ पे दो रीजन्स है, साउथ sudan और darfur। Darfur जो है वेस्ट में है, साउथ sudan जो है साउथ में है। और वो बड़ा उन लोगों को दिक्कत हुई कि गवर्नमेंट ने क्या करा है कि वहाँ से लोगों, क्योंकि साउथ sudan जो है उसके पास अच्छा it has rich resources of oil and gas. ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा हैं, अगर आप वर्ल्ड लेवल में बात करेंगे तो उसमें कहीं कंपेयर नहीं कर सकते, बट हाँ उस, उसके हिसाब से अच्छे रिसोर्सेज हैं। और darfur में क्या है, गोल्ड के रिजर्व्स अच्छे हैं। अब क्या है कि darfur और वहाँ के लोगों का ना डेवलपमेंट तो वो कर नहीं रहे थे, वहाँ से पैसा खींचा और नॉर्थ sudan को डेवलप कर रहे थे। तो साउथ sudan और darfur के रीजन्स में बहुत ज़्यादा बगावत की बू आने लगी। तो नॉर्थ sudan में जहाँ पे ये अरब एलिट्स बैठते थे, उन्होंने भी अपने मिलिटेंट्स बनाए ताकि उनको ख़त्म करा जाए साउथ sudan और darfur के लोगों को, उनकी बगावती आवाज़ को। अब क्या किया कि साउथ sudan में तो darfur में तो आज भी फाइट स्टिल गोइंग ऑन, ठीक है, वहाँ का कोई सॉल्यूशन नहीं निकला है। साउथ sudan ने तो क्या किया है, वहाँ के दिंका ट्राइब्स थी और वहाँ के कुछ हीरोज़ थे, वो आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, उन्होंने अच्छा स्टेप उठाया और 2005 में एक पीस अग्रीमेंट हो गया नॉर्थ sudan में और साउथ sudan में। उसमें क्या हुआ था कि उन्होंने कहा था रेफरेंडम करेंगे छः साल के अंदर अंदर कि क्या होना चाहिए साउथ का क्या नहीं। तो रेफरेंडम हुआ था 2011 में और साउथ लोगों ने कहा था कि हमें तो न्यू नेशन बनाना है, तो इसलिए 2011 में साउथ sudan एक न्यू नेशन बन गया था। अब साउथ sudan में क्या इतने रिसेंट इश्यूज चल रहे हैं उसमें आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। बस sudan का एक कॉन्सेप्ट यही था कि नॉर्थ sudan बेसिकली सारे sudan को रूल करता था और आ, क्या नाम है, साउथ sudan और darfur रीजन खुश नहीं थे। darfur में अभी भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, बट साउथ sudan अपना एक सेपरेट नेशन बनाने में कामयाब रहा। अब देखिए ये है मैप, ये पूरा ये पूरा है इजिप्ट के नीचे है, छाड़ के राइट में है, लिबिया के इधर है। तो ध्यान से ये मैप स्टडी करिए। ये पूरा sudan है और ये नॉर्थ sudan है येलो में, ब्लू में darfur है, वेस्ट की साइड पड़ता है जो, और साउथ sudan नीचे है, ठीक है। अब ये सेपरेट कंट्री बन गई है साउथ sudan. इसकी डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो से बॉर्डर लगता है, उगांडा से लगता है, कीनिया से लगता है, इथोपिया से लगता है, सी ए आर से लगता है, ठीक है। darfur कहाँ है? छड है इधर, इधर लिबिया है। नॉर्थ sudan का क्या है? रेड सी भी पड़ता है उसके बॉर्डर में, इजिप्ट है ऊपर इसके, इधर ये इथोपिया से भी है, एरिट्रिया भी से भी है इसका बॉर्डर। तो थोड़े से ना बॉर्डरिंग कंट्रीज़ इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। तो अगर आपको लगता है तीन चार कंट्रीज़ अगर आप याद कर सकते हैं तो थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा, south sudan, darfur और नॉर्थ sudan का क्या कॉन्फ्लिक्ट था, आपको मेरे ख्याल से समझ आ गया होगा। अब थोड़ा सा क्वेरीज देखते हैं। क्वेरीज में जिनको नहीं सुननी तो आप प्लीज़ जा सकते हैं, और जिनको सुननी है देखिए सर कभी टाइम मिले तो इंडियन फॉरेन सर्विस का सेक्शन के बारे में भी बताना। भैया इंडियन फॉरेन सर्विस का आप मेरे ख्याल से नए हैं, Indian foreign service, Indian I S, I S, ये सब एक ही एग्जाम है। UPSC mean civil service exams, आपकी रैंक पे और आपकी प्रेफरेंस पे डिपेंड करता है कि आपको आई एस मिलेगी, आई एफ एस मिलेगी, क्या मिलेगी। तो इंडियन फॉरेन सर्विस का एग्जाम कोई अलग नहीं है, एक ही एग्जाम होता है, उसमें आपके according to your rank and your preference आपको अलॉटमेंट्स होती हैं, ठीक है। उसके बाद रियली बेनिफिशियल ये वो, थैंक यू सो मच। आप लोग जितने भी लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं, I really thank from the core of my heart, क्योंकि बड़ा अप्रिशिएटिव लगता है, क्योंकि कोई भी अगर आपको यू नो अप्रिशिएट करता है ना तो आपको और दिल करता है कि मैं और ज़्यादा मेहनत करूँ और ज़्यादा अच्छी तरह लेके आएँ इसको। तो थैंक यू सो मच। एक ने लिखा है sir how to retain so many facts. भैया यूपीएससी में आए हो, ठीक है, लगवाने आए हो, लगवानी तो पड़ेगी। अब इंजेक्शन जब आप लगवाने जाते हैं तो दर्द सबको पता होने वाला है, पर इंजेक्शन लगवाना पड़ता है, क्यों, आपके भले के लिए होता है। तो यूपीएससी में आए हो तो ये क्वेश्चंस तो छोड़ दीजिए सर, इतने फैक्ट्स कैसे याद रखें कैसे नहीं। देखिए संडे टू संडे जो आप लेक्चर सुन रहे हैं उनके संडे टू संडे रिवीजन करिए, फिर कभी महीने में टाइम मिले फिर रिवीजन करिए, और जब आपका प्रीलिम्स करीब आने लगता है तो दो तीन महीने पहले तो आपको बहुत ज़्यादा फोकस करना पड़ता ही है प्रीलिम्स पे, क्योंकि मेंस के लिए you don't have to remember so many facts, उसमें आपका लिखने की स्किल ज़्यादा होती हैं। बट प्रीलिम्स के ऐसा नहीं है फैक्ट्स याद ही नहीं रखने, अगर फैक्ट्स याद रखेंगे तो देखिए तभी आप टॉप के फिफ्टी में आएंगे, नहीं रखेंगे याद तो कभी नहीं आ पाएंगे। कुछ फैक्ट्स याद रखने पड़ेंगे, बट जितने प्रीलिम्स के लिए रखने पड़ते हैं वो ज़रूर है। बट आप देखिए जब आप शुरू शुरू में आते हैं ना तो लगता है, बट धीरे धीरे हैबिट बनते हैं ना, तो क्योंकि आपको अपनी दिमाग की पावर नहीं पता है, आपका दिमाग चाहे तो पता नहीं कितना कुछ कर सकता है, पूरे वर्ल्ड को क्या पूरे यूनिवर्स को अपने अंदर समा सकता है। तो डोंट वरी, अपने आप को लेट डाउन मत करिए, थोड़ी सी मेहनत करिए और जोश के साथ करिए, आपको अपने आप ही याद होने लगेगा, ठीक है। That's it for today, thank you so much, have a good day, bye, take care.